दीपावली नज़दीक आ रही है और ऐसे में घर में आने वाले मेहमानों के लिए तरह तरह की चीज़ें बनना शुरू हो गई हैं। इन्हीं में सबकी पसंद की है शक्करपारे, जिसके बिना दीपावली का नाश्ता अधूरा लगता है। लेकिन अगर आपके शक्करपारे सॉफ्ट और क्रिस्पी नहीं बनते हैं और खाने में मज़ा नहीं आता तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिए। अगर आपको इसे बनाने में कोई दिक्कत होती है तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिए। इस तरह से अगर आपने शक्करपारे बिना चाशनी के बनाएंगे तो बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होंगे, जो मुंह में जाते ही घुल जाएंगे और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए हम चीनी का घोल बना लेते हैं। तो गैस पे हमने एक पतीला रख दिया है। अब इसमें डालेंगे आधा कप पानी। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और अब इसमें डालेंगे एक कप चीनी। तो हमने आधा कप पानी लिया है और एक कप चीनी लिया है। अब इसे हम मेल्ट होने तक पका लेंगे। आपको एक ही दो तार की चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ चीनी को गलने तक ही पकाना है। उसके बाद इसे रख देते हैं साइड में और बहुत ही अच्छी तरह से इसे ठंडा होने देते हैं। तो जब तक चीनी ठंडी हो रही है हम यहाँ मैदे को छान लेते हैं। तो यहाँ हमने आधा किलो मैदे का इस्तेमाल किया था। कप से नापेंगे तो चार कप हमने मैदे का इस्तेमाल किया था और यहाँ पे हमने चार चम्मच सूजी का इस्तेमाल किया था। इससे क्या होगा, शक्करपारे बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होंगे। और आधा चम्मच इसमें हमने नमक डाला था। आपको इन सब चीज़ों को पहले अच्छी तरह से मिला लेना है, उसके बाद ही घी या तेल का इस्तेमाल करना है। तो यहाँ हमने आधा कप घी का इस्तेमाल किया था जो मेल्ट करके हमने डाला था। तो घी को मेल्ट कर लीजिएगा और ठंडा हो जाए तब डालिएगा। और फिर उसके बाद दोनों हाथों से आपको मैदे को बहुत अच्छी तरह से घी से मिला देना है। और हथेलियों से जब ये इस तरह से गोल बनने लगे तो समझिए आपका मोमन परफेक्ट पड़ा है। और हमारे यहाँ चीनी भी ठंडी हो गई थी, तो अब इसे थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इस तरह से हम इसे एक मीडियम डो तैयार कर लेंगे, जो ना ज़्यादा हार्ड होगा और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट। तो यहाँ पे हमने डो बनाकर तैयार कर लिया है। अब इसे ढक कर रख देते हैं बीस से पच्चीस मिनट के लिए। तो यहाँ पे हमने किचन टॉवल से ढका है। आप चाहें तो प्लास्टिक से भी इसे रैप कर सकते हैं या कोई भी बर्तन से ढक सकते हैं। हमने किचन टॉवल से ढकने के बाद ऊपर से बर्तन रख दिया है। तो 20 से 25 मिनट हो गया है। चलिए अब एक बार आटे को फिर से हम अच्छी तरह से मसल लेंगे। तो आपको एक बार इसे और अच्छी तरह से मसलना है दो से तीन मिनट के लिए।
अब आटे की एक हम बड़ी लोई लेंगे। उतने आटे में हमने तीन बड़ी लोइयां बनाकर तैयार की थी। तो शक्करपारे का जो चपाती हम बेलेंगे बहुत ही मोटी आपको बेलनी है। उससे क्या होगा, शक्करपारे में लेयर आएगा और बहुत ही खस्ता बन के तैयार होंगे। अगर आपने पतली चपाती बेल दी तो उससे ना शक्करपारे में लेयर आएगी और ना ही वो खस्ते बनेंगे। तो चारों किनारों को हमको काट कर निकाल देना है क्योंकि इससे शेप नहीं अच्छा दिखेगा। तो इस तरह से चारों किनारों को काटने के बाद हम लंबे लंबे में कट कर लेते हैं।
तो अपने आपको जितनी बड़ी शक्करपारे की साइज़ चाहिए उतने बड़े आकार में आप काट सकते हैं। तो यहाँ पे हमने सारे शक्करपारे को काट लिया है और ये देखिए इतनी मोटी आपको शक्करपारे को रखना है। इससे बहुत ही अच्छा लेयर आता है और बहुत ही खस्ता बनकर तैयार होता है। और तेल को हमने रख दिया था गर्म होने के लिए। तो तेल को आपको बहुत गर्म नहीं रखना है, ना ही मीडियम गर्म रखना है, आपको लो टेम्परेचर टेम्परेचर पर तेल को गर्म रखना है ताकि जब शक्करपारे हम इसमें डालें तो हल्के हल्के बुलबुले निकले, उतना ही तेल को आपको गर्म रखना है। और सारे शक्करपारे को डालने के बाद आपको तुरंत नहीं पलटना है, नहीं तो शक्करपारे हमारे टूट जाएंगे। तो एक से दो मिनट के बाद हम शक्करपारों को हल्के हाथों से चला देते हैं ताकि नीचे लाल ना हो जाए। और इसी तरह हम लो फ्लेम पर शक्करपारों को फ्राई कर लेंगे जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो यहाँ पे हमारे टेस्टी और सुपर क्रिस्पी करारे शक्करपारे बनकर तैयार हो गए हैं। देखने में जितना ये टेस्टी लग रहा है, खाने में उतना ही टेस्टी बनकर ये तैयार हुआ है। तो अगर आप भी चाहते हैं इसी तरह शक्करपारे हमारे भी बने और क्रिस्पी हों और मुंह में जाते ही घुल जाएं और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगे, तो आप भी इस तरीके से बनाकर खा सकते हैं। और इसे कभी भी बनाइए, कभी भी खाइए, बहुत ही इजी रेसिपी है। तो इस दिवाली क्यों ना इस तरीके से आप भी इस शक्करपारे को बनाइए और मेहमानों को खिलाइए। हमने आवाज़ भी आपको सुनाया है, तो देखिए कितने क्रिस्पी बनकर तैयार हुए हैं। तो अगर आपको आज ये हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा। अगर आपने अभी तक हमारे channel easy cooking with Neelu को नहीं सब्सक्राइब किया है तो ज़रूर करिएगा। इजी और टेस्टी रेसिपी देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस वीडियो को शेयर करिएगा। बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, उससे आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी और आप हमारी वीडियो देख सकते हैं। तो इसी तरह प्यार और सपोर्ट इस चैनल को देते रहिए और हमें आगे बढ़ाते रहिए। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।